जैहिं दोस्तों स्वागत करते हैं आपको एक नए वीडियो में और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि भारतिये रेलबे के जो नई नवेली और हाई स्पीड ट्रेन आज हम बात करने वाले हैं स्लीपर वंदे भारत को लेकर भारतिये रेलबे ने स्लीपर वंदे भारत के पूर्डक्शन पर रोक लगा दिये है लेकिन जिस कमपनी को स्लीपर वंदे भारत तयार करने के लिए भारतिये रेलबे ने चुनी थी ओक कमपनी स्लीपर वंदे भारत को तयार करने के लिए पू प्वारतिय रेल्बे की जो नई नवेली हाई स्पीड और लगजरिय स्ट्रेथ स्लीपर वंदे भारत है इसके प्रडक्षन पर क्ने क्यों रोक लगा दी है? और इस लगजरिय उस्ट्रेथ का प्रडक्षन अब कब से शुरू होने वाले हैं? कारणों से Silipper बंदे भारत के production पर भारती ये रेलबे ने एकाए एक रोक लगा दी है तो इसमें मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि इसमें passenger की सुख सूवदा को ध्यान में रखते हुए रेलबे ने एकाएक Silipper बंदे भारत के production पर रोक लगाए हैं इस विडियो को सुरू करते हैं इस ट्रेंट का प्रission शुरू होने वाले हैं, कितनी संखे में सिलीपर बंदे भारत को रेल्वे तयार करने वाली है, और जो पहला सलीपर बंदे भारत तयार हो चुका है उसकी लॉंचिंग आपको कब तक देखने को मिलने वाली है फूल डीटेल जनकारी मैं आपको दूंगा तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिएगा चलिए इस डीटेल वीडियो को शुरू करते हैं भारतिये रिल्वी ने पां परिजेले साल सीवर मंदे भारत चलना सुरू हो जाएगी हाला कि इससे पहले और जटका लगा है दरसल सीवर ट्रेंड़ की डीजाइन अब तक पूरी तरह से फाइनल नहीं हो सकी है चाहता है कि ट्रेन में ज्यादा ट्वाइलेट, लागेज जोन और हर ट्रेनों में पेंट्री कार हो ताकि लोगों की जरूरत को पूरा किया जा सके चौदा महीने पहले सिरीपर कोच के निर्माण को लेकर इंडोर रसियन जॉइंट बेंचर्स जेवी के बीच एग्रिमेंट भी हो चुगा है टाइमस ओफ इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार जॉइंट वेंचर्स में परमुख सेयर होल्डर टी एच एच के सी एओ किरिल लीपी ने बताया कि अगर भारतीय रेलवे इस प्रोसेस में देरी करती है तो फिर इसे पूरा किये जाने की टाइम लाइन को भी आगे चाहना पड़ सकता है हम जल्द पूर्डक्शन शुरू करना चाहते हैं ऐसा वो कंपनी बोल रही है जो कि स्लीपर वंदे भारत का निर्मार्त करने जा रही है इसको लेकर विवाद है कि उस पर मेरे हिसाब से दू घंटे में ही समाधान निकल सकता है हम लेटर भेजने और उसका जबाब हासिल करने में ही महीनों लगा देते हैं इस जुआइंट बेंचर्स के अनई 120 वंदे भारत कोच को बनाने जाने का कॉंसेप्ट दिया गया है तो दोस्तों यहाँ पर भारती रेलबे को जो कंटेक्ट जो कंपनी ने ली है सिलीपर वंदे भारत को तयार करने के लिए उन लेटर पर लेटर इंडियन रेलबे के पास भेज रही है ताकि इस पर जो भी सहमती हो तुरंत जाहिर रेलबे की तरफ से हो और सिलीपर वंदे भारत का प्रोडक्शन कंपनी शुरू करे लेकिन लेट लतीफ लेटर के माध्यम से ही एक काम अभी तक रुका यह भी पूरी इस पेस दी जाए ताकि लोगों को सुख सुविदा मिले और लोग आराम से अपने सफर को पूरा कर सके तो यह कदम है भारती रेलबे की कि जो की पैसेंजरों की से प्रोडक्शन और निर्मान कार में अटकले रेलबे लगा रही है ताकि आने माले दिनों मे किसी परकार की कोई पैसेंजर को दिकत ना हो इसलिए यह अटकले अभी लगी हुई है लीपी ने बताया कि माई तक उन्हें उमीद है कि साल के आखरी तक ट्रेन का पहला प्रोटो टाइप तैयार हो जाएगा लेकिन भारती रेलबे ने कूच की डिजाइन को लेकर कई बाद उस पर फिर से काम किया जाएगा उन्होंने कहा कि जो बदलाओ की मांग की गई है उसको पूरा करने के लिए समय और अत्रिक्त बजट की जरूरत होगी अब उमीद जताई जा रही है कि अगले साल के सिकेंड क्वार्टर तक प्रोटो टाइप को तयार कर लिया जाए जिससे कमपनी अब और भी जादा पैसा और समय की डिमांड कर रही है कि जो आप इस ट्रेन में बदलाओ करना चाहते हैं इसके लिए अब हमको और भी समय और कुछ और पैसों की आवसकता पड़ेगी और इसी पर बात अभी अटकी हुई है और रेलवे की तरफ से किसी भी परकार की कोई लेटर कमपनी को नहीं दी जा रही है इसलिए सिलीपर बंदे भारत का प्रोडक्शन अभी तक रुका हुआ है टी एम एच के परवक्ता ने बताया कि पहले हर कुछ में तीन ट्वाइलेट की मांग की गई थी लेकिन अब चार ट्वाइलेट बनाने के लिए बोला जा रहा है और हर ट्रेन में एक पेंट्री कार भी होना अनिवाज है पहले कन्ट्रेक्ट में नहीं BO का निर्मान करने के लिए देजशर से बताया जाा रहा है कि इसमें अब ट्री कार भी इसमें लगाना है और साथ में तीन ट्वाइलेट के बजाए इसमें चार्ट ट्वाइलेट का भी तयार करनी है इतना ही नहीं यात्रियों कि किसी भी तरह की परशानी नहीं हो उसका लागेज आसानी से रखा जा सके इसके लिए अलग से हर कोच में लागेज जून की भी मांग की गई है इस पर रेलबे के परवक्ता ने बताया कि भारतिये रेलबे के जरिये यात्रा करने वाले यात्रियों की भविस की जरूरतों को देखते हुए 24 कोच का भी निर्णाय लिया गया है तो दोस्तों पहले तो जो सिलीपर बंदे भारत का निर्मान रेलबे ने की है उसमें आपको 16 कोच देखने को मिलेंगे जिसमें भी EML से निकल कर और ICF कोच फैक्टरी पहुंच चुकी है उसमें आपको 16 कोच देखने को मिलेंगे लेकिन अब रेल बे इस सिलीपर बंदे भारत में 16 20 नहीं बलकि 24 कोच का डिमांड कर रही है कि इस ट्रेल में आपको 24 आने हैं तो इसके लिए और भी पैसे की आउसकता पड़ेगी साथ में समय की भी आउसकता पड़ेगी क्योंकि इसमें कोचो की भी संख्या बढ़ाई गई है और साथ में पेंट्री कार इसमें अटाइज करने हैं लागेज रखने के लिए अलग से ब्यवस्थाई इसमें भारत होने वाली है क्योंकि उसमें अब आपको पेंट्री की भी सुद्धा आपको रेलबे प्रवाइड करने वाली है साथ में लागेज रखने के लिए पूरे स्पेस भी आपको दिये जाएंगे और तीन ट्वाइलेट के जगह पर आपको चार ट्वाइलेट एक कोच के अं चार शुरू करने वाली है और जहां तक रेलबे ने जो-जो मांग रखी है तो आपको उस ट्रेन में देखने को मिलेंगे तो अभी उसका trial अभी बाकी है trial लेने के बाद उसको एक से लेकर डेड़ महीने के बाद उस train को commercial रूप में railway चलाने वाली है तो अभी उस पर कोई जनकारी railway ने share नहीं की है लेकिन जल्द ही उस train का trial देखने को मिलेंगी तो दोस्तों भारती railway जो नई sleeper वंदे भारत का जो production होने जा रहा है और उसमें जो जो बदलाव railway चाह रही है करने के लिए इस पर आपकी क्या रहा है कोमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा मिलते हैं किसी नेक टोपिक कोई नई जनकारी के साथ तब तक अपने भाई को दिजिए इजाज़ जेहीं जय भारत वंदे मातने